तो अब चंद्र ग्रहण की समाप्ति हो चुकी है और कई जगहों पर चंद्रमा अपने पूर्ण आकार पे अब दिखना शुरू हो चुका है। तस्वीरें हम आगे आपको दिखाएंगे और देखिए ये कोलकाता की इस वक्त तस्वीरें अब अपने पूर्ण आकार में आचार्य जी चंद्रमा।
वाह, ततो निर्मलो भूत्वा चंद्र विग्रह, क्या बात है। अब ये चंद्रमा का ये स्वरूप अत्यंत निर्मल हो चुका है, मोक्ष हो चुका है। और इस निर्मल चंद्र विग्रह को, इस चंद्रमा के स्वरूप को देखकर पूर्ण चंद्र निभाना नाम, पूर्ण चंद्र की स्थिति जो है वो प्रतीत होती है। और अभी अभी इसी चंद्रमा को ग्रहण लगा हुआ था, तब इसका स्वरूप आपने देखा। और अब ग्रहण मुक्त होने के बाद चंद्रमा के इस दिव्य स्वरूप का दर्शन कीजिए। और अब स्नान करने का समय है।
हम्म।
अभी किसी दर्शक से पूछा था, मैं ऑफिस में रहूंगी तो क्या करूं, तो उन लोगों के लिए जब घर पहुंचो तो स्नान कर लेना। कुछ लोग जो नहा नहीं सकते वो गंगा जल छिड़क ले। अगर गंगा जल भी नहीं छिड़क सकते तो भैया एक सेकंड के लिए हम जो कह रहे हैं सुन लो। ओम अपवित्रः पवित्रो वा सर्वावस्थांगतोपि वा यः स्मरेत् पुंडरीकाक्षः स बाह्यभ्यन्तरः शुचिः। ओम पुंडरीकाक्षः पुनातु, पुंडरीकाक्षः पुनातु, पुंडरीकाक्षः पुनातु। मतलब ये है कि बाहर और अंदर जिससे भी अशुद्ध हो गए हो, ओम अपवित्रः पवित्रो वा, अपवित्र हो पवित्र हो, बाहर अंदर सबसे अशुद्ध हो गए हो, लेकिन यह स्मरेत पुंडरीकाक्षः, जो पुंडरीक जैसे नेत्र वाले कमल नयन भगवान विष्णु का स्मरण करता है, वो स वह बाह्य अभ्यंतर, बाहर और अंदर दोनों से शुचि हो जाता है। पुंडरीकाक्षः पुनातु, पुंडरीकाक्षः पुनातु, पुंडरीकाक्षः पुनातु। तो भैया अगर कुछ नहीं कर सकते तो उसके लिए हमने मंत्र पढ़ दिया, अब आप पवित्र हो, है ना।
जी,
तो इसलिए अब देखिए धर्मशास्त्रों के अनुसार ग्रहण के बाद स्नान करके दान देने का बड़ा विशेष महत्व है। ग्रहण समाप्त होने के बाद कपड़े, दूध आदि का दान करना चाहिए। ये संतान संबंधी मामलों में आपको लाभ देगा। और चंद्रमा का संबंध सफेद वस्तुओं से है। चंद्र ग्रहण के बाद चीनी या सफेद वस्त्र का दान करने से घरेलू कलह दूर होती है। यदि आप नौकरी की तलाश में हैं तो चंद्र ग्रहण के बाद सफेद मोती से बना कोई आभूषण किसी को दान करिए। सफेद मोती का दान इसलिए शुभ है क्योंकि सफेद मोती को चंद्रमा का, का एलिमेंट माना गया है। यदि आपके घर में कोई व्यक्ति लंबे समय से बीमार है तो ग्रहण के दिन कांच के बर्तन में पानी डालकर उसमें चांदी का सिक्का डाल दे और अब रोगी व्यक्ति को उस पानी के कटोरे में अपना चेहरा देखना चाहिए, फिर उस कटोरी को सिक्के के साथ दान कर दे। धार्मिक मान्यताओं के अनुसार अक्षय अक्षत यानी चावल सुख समृद्धि का सूचक है। ऐसे में चंद्र ग्रहण के बाद दूध और सफेद चावल का दान करना चाहिए।
सूर्य और चंद्र ग्रहण के बाद रात में भी स्नान करके शुद्ध होना चाहिए। देखो, रात्रि में सामान्यतया स्नान की मनाही है, खासतौर से नदी में विशेष मनाही है। तो लेकिन सूर्य चंद्र ग्रहण के अनुसार आप रात्रि के समय भी स्नान कर सकते हैं। धार्मिक मान्यताओं के अनुसार इन सभी घटनाओं के बाद शरीर अशुद्ध हो जाता है, इसलिए इसे देव कार्यों के लिए शुद्ध करना जरूरी है। उसके लिए स्नान करना चाहिए। चंद्र ग्रहण के मोक्ष काल यानी समापन के बाद, जो कि अब हो चुका है, घर, दुकान, व्यावसायिक प्रतिष्ठान की साफ सफाई करनी चाहिए और हर जगह गंगा जल से छिड़काव करना चाहिए। अगर घर के आसपास मंदिर है तो उसकी भी साफ सफाई करिए और चंद्र ग्रहण के बाद जल में गंगा जल डालकर स्नान करें और घर के देवी देवताओं को भी स्नान कराएं। घर तथा अन्य जगहों पर पानी में नमक डालकर धोना चाहिए। मान्यता है कि ऐसा करने से ग्रहण के बाद का नकारात्मकता का प्रभाव समाप्त हो जाता है। और चंद्र ग्रहण के बाद दान करना विशेष पुण्यदायी माना गया है। चंद्र ग्रहण के बाद चंद्रमा से संबंधित सफ़ेद चीज़ें जैसे दूध, दही, चावल, मिठाई, सफ़ेद मोती, सूती वस्त्र आदि दान करना चाहिए। चंद्र ग्रहण के बाद खाद्य पदार्थों पर भी गंगा जल से छिड़काव करें और उनको भी शुद्ध करें। गंगा जल के छिड़काव के बाद ही भोजन करना चाहिए और चंद्र ग्रहण के बाद आपको भगवान विष्णु, माता लक्ष्मी और चंद्रदेव की पूजा करनी चाहिए। माता लक्ष्मी धन संपत्ति प्रदान करने वाली और भगवान विष्णु सभी प्रकार की मनोकामनाओं की पूर्ति करने वाले हैं। चंद्रदेव की पूजा करने से कुंडली में इनसे जुड़े सारे दोष दूर होते हैं। साथ ही बड़े बुजुर्गों का आशीर्वाद लेना चाहिए।
जी, तो आचार्य जी, हमने जाना कि ग्रहण के बाद क्या करना चाहिए। अगले छह राशियों की भी हम बात करें, लेकिन उससे पहले एक सवाल मैं दर्शक का ले लेती हूँ। संध्या सिंह यूपी से हैं और कुंभ राशि है उनकी, वो जानना चाहती हैं कि उनके लिए चंद्र ग्रहण का प्रभाव क्या रहेगा।
भाई, हमने अभी कुंभ राशि की बात हम अभी बताएंगे। क्या नाम बताया आपने?
संध्या सिंह।
ये किस शहर से हैं?
ये यूपी रायबरेली से है।
तो रायबरेली वाली संध्या सिंह जी, थोड़ा सा धीरज रखिए, हमारे साथ रहिए और अभी आपके लिए हम कुंभ राशि बहुत जल्दी बताएंगे आपको क्या करना है। अब बात कर लेते हैं तुला राशि। तुला राशि वालों, ये चंद्र ग्रहण आपके सातवें स्थान पर लगेगा। इस ग्रहण के बाद कुछ महीनों तक आपका आमदनी का जरिया राजनीति से होकर गुजरेगा। व्यय अधिक होगा, लेकिन यह व्यय अधिकांश सही कारणों से होगा। ध्यान रहे कि, कि इस दौर में आपका कुछ धन मुकदमों पर, जमीन जायदाद पर, भूमि भवन और वाहन पर तथा करियर संबंधी मुकदमों पर भी खर्च हो सकता है। अगर आप भी एक्स्ट्रा मैरिटल रिलेशंस में हैं तो आपको इस मामले पर काफ़ी खर्च करना पड़ सकता है, लेकिन व्यापार में आपकी गति अच्छी रहेगी और आमदनी के रास्ते भी खुले रहेंगे। अगर आप अपने विचारों में संतुलन बनाकर रखेंगे और रोज रात में सोने से पहले अपने बीते हुए दिन की विवेचना करके अगले दिन का रूटीन नियमित रूप से तैयार करेंगे तो आने वाला समय आपके लिए कोई फाइनेंशियल दिक्कत नहीं खड़ी करेगा।
अतः नुकसान से बचने के लिए आज आपको चंद्र ग्रहण के तुरंत बाद दूध का दान करना चाहिए और ग्रहण के दौरान अपने वजन का दसवां हिस्सा चावल निकाल कर रखना चाहिए। यह हमने पहले ही बताया था आपको, उसको परमानेंटली अपने घर में रखा रहने दीजिए। और अब बात वृश्चिक राशि की, तो वृश्चिक राशि वालों, यह चंद्र ग्रहण आपके छठे स्थान पर लगेगा। ग्रहण के बाद का समय आपके लिए आर्थिक दृष्टि से खर्चों से भरा रहेगा, लेकिन आमदनी का प्रवाह अभी कम नहीं होगा। आपके सभी खर्चे पूरे होंगे, बचत भी होगी और आपका पराक्रम लगातार आपको जीवन में आगे बढ़ने की प्रेरणा देता रहेगा। ग्रहों के गोचर के मुताबिक जीवन साथी से कुछ कटु वाद विवाद आपके लिए अच्छा साबित नहीं होगा। आपको इस बात का विशेष ध्यान रखना चाहिए और अपने दाम्पत्य जीवन का सही ढंग से निर्वाह करके इस थोड़े से समय को पार करना चाहिए। ये थोड़ा ही समय है, ये विशेष दिसंबर के बाद, ये विरोध दिसंबर के बाद लगभग समाप्त हो जाएगा। ये समय सावधानी पूर्वक निकालना चाहिए। अगर आपकी आमदनी और संपदा का आकलन किया जाए तो ग्रहण के बाद कुछ महीनों में आपको केवल एक ही विंडो पर नेगेटिव मार्क्स मिलते हैं और वो है आपका दाम्पत्य जीवन। अगर आप सफलतापूर्वक इन परिस्थितियों का मुकाबला करके इनसे निकलने में कामयाब हो गए तो ग्रहण के बाद का समय आपके लिए आर्थिक स्थिति का संदेश लेकर आया है, अच्छी आर्थिक स्थिति का संदेश। आने वाले समय में आपको अपने पराक्रम के मुताबिक पूरे पूरे परिणाम मिलेंगे, आपको अपने काम का क्रेडिट मिलेगा और आप अपने जीवन को संवारने में कामयाब रहेंगे। लिहाजा इन उतार चढ़ावों से बचने के लिए आज के दिन चंद्र ग्रहण के दौरान फोन पर बात करते समय किसी को अपना सीक्रेट रिवील नहीं करना है। अब तो चंद्र ग्रहण गुजर गया, और अगर मुमकिन हो तो ग्रहण के बाद खरगोश को चारा खिलाइए, और वो भी नहीं कर सकते तो ग्रहण के बाद भगवान शंकर को प्रणाम करिए। धनु राशि वालों, ये चंद्र ग्रहण आपके पांचवें स्थान पर लगेगा। ग्रहण के बाद आने वाले समय में आपको अपना हर निर्णय सुविचारित ढंग से लेना होगा। आपकी रातों की नींद कुछ उड़ी उड़ी सी रहेगी, आपको लगातार खर्चे परेशान करते रहेंगे। हालांकि आप भरपूर पराक्रम करेंगे और जल्दी ही मंगल की मदद से आप रोग और शत्रु पर विजय पाने में निश्चय ही कामयाब रहेंगे। नवंबर के उत्तरार्ध और दिसंबर की शुरुआत में आपको करियर में तरक्की का बेहतरीन मौका मिलेगा। दिसंबर के आखिरी हफ्ते में आपको कुछ बड़े खर्चे नजर आएंगे, लेकिन उस समय आपकी आमदनी ही आपको पॉजिटिव सपोर्ट करेगी, आमदनी भी पॉजिटिव सपोर्ट करेगी और आप उन खर्चों से बाहर निकलने में कामयाब होंगे। आपकी कल्पना शक्ति भी आपकी मददगार साबित होगी। आप अपने पराक्रम से हर परिस्थिति को काबू में करके घटनाक्रम को अपने पीछे चलने के लिए मजबूर कर देंगे। ये घटनाक्रम आप बदल नहीं सकते, लेकिन आपका ये कम पराक्रम है क्या कि आप घटनाक्रम को अपने पीछे चलने के लिए मजबूर कर दें। लिहाजा इस तरह की परेशानियों से बचने के लिए आज आपको चंद्र ग्रहण के बाद जल्दी ही किसी पहाड़ी स्थान की यात्रा करनी चाहिए और ग्रहण के दौरान तेज आवाज में मंत्रों का जाप करना चाहिए।
मकर राशि वालों, ये चंद्र ग्रहण आपके चौथे स्थान पर लगेगा। ग्रहण के बाद का समय आर्थिक दृष्टि से न तो कमजोर है और न ही बहुत उत्साहवर्धक। आपको अपने समय को उत्तम बनाने के लिए प्रयास करना होगा। अगर आप टूर एंड ट्रैवल के बिजनेस में हैं तो आपको उत्तम लाभ होगा। अधिकांश समय आपकी प्रकृति उदासीन रहेगी। कार्यस्थल पर बार-बार षड्यंत्रों का शिकार होने से आपकी प्रगति में और आपके आर्थिक प्रवाह में बाधाएं आती रहेंगी। भाग्येश बुध लगातार आपको सपोर्ट करने की कोशिश करता रहेगा। शत्रुओं का दमन करने में भी आप सफल रहेंगे, लेकिन इस सबसे आपकी आर्थिक स्थिति निगेटिवली प्रभावित होती रहेगी। उस समय आपको राज्य लाभ के साथ भूमि, भवन और वाहन का लाभ भी होगा। आपको अपने इस समय को समझ-बूझकर धीरे-धीरे और शांत भाव से परिस्थितियों का आकलन करते हुए व्यतीत करना चाहिए। जुए, सट्टे, लॉटरी और शेयर बाजार में और अचानक धन लाभ करने के प्रलोभनों से आपको खुद को दूर रखना चाहिए। इन चीज़ों में आपको लाभ के बजाय हानि की संभावना ज़्यादा है। लिहाजा इस तरह की परेशानियों से बचने के लिए आज आपको चंद्र ग्रहण के बाद अगले पंद्रह दिन तक किसी भी मुद्दे पर माता का विरोध न करें और अगले तीन दिन तक घर में आए मेहमानों को दूध या शरबत अपने हाथ से खुद सर्व करें। वो रायबरेली वाली संध्या सिंह कुंभ राशि पूछ रही थी।
जी जी।
अच्छा, तो लीजिए भाई संध्या जी, आपकी राशि आ गई। कुंभ राशि वालों, ये चंद्र ग्रहण आपके तीसरे स्थान पर लगेगा। इस समय जीवन का स्वर्णिम समय है। ये समय जीवन का स्वर्णिम समय है। इस समय किसी भी दिशा में किए गए प्रयासों से लाभ होगा। वर्ष की इसी अवधि में चौथे स्थान पर गुरु का गोचर अत्यंत लाभकारी है। कन्या, तुला, वृश्चिक और धनु राशि में जब बुध गोचर करेगा तो निरंतर आर्थिक प्रगति का संकेत आपके लिए। आवश्यकता इस बात की है कि आप अपने जीवन में आने वाले अवसरों को पहचान कर तदनुकूल निर्णय लेते रहें, कार्यवाही करते रहें। नए साल में आपको बड़े पैमाने पर सामाजिक कार्य करने, यश प्रतिष्ठा प्राप्त करने, बहुत सा आर्थिक लाभ हासिल करने का और जन सामान्य का लोकप्रिय नेता होने का सौभाग्य प्राप्त होगा। इस दौरान शत्रु शत्रुता छोड़कर आपके मित्र बन जाएंगे। जो लोग आपसे ईर्ष्या रखते हैं उन्हें आप आपके आगे घुटने टेकने के लिए मजबूर होना पड़ेगा। ये यात्राएं व्यावसायिक दृष्टि से अत्यंत लाभकारी होंगी और इन यात्राओं से आने वाले समय में आपके उज्जवल भविष्य का मार्ग प्रशस्त होगा। लिहाजा लाभ की स्थिति सुनिश्चित करने के लिए आज के दिन आपको देवी दुर्गा के मंत्रों का जप करना चाहिए और ग्रहण के दौरान गेहूं या गुड़ निकाल कर रखना चाहिए। ग्रहण के बाद इसे किसी सफाई कर्मी को आदरपूर्वक रिक्वेस्ट के साथ दान करें।
और मीन राशि वालों, ये चंद्र ग्रहण आपके दूसरे स्थान पर लगेगा। इस वर्ष के उत्तरार्ध में आपको विशेष लाभ होने का योग दिखाई दे रहा है। दिन पर दिन आपकी आमदनी में वृद्धि होगी, नए व्यापार को स्थापित करने में आपको मदद मिलेगी। अगर आप चाहते हैं कि आपका व्यापार शून्य से शुरू होकर अनंत तक जाए तो इस दौरान आपकी कोशिशें सार्थक होंगी। ये भी ध्यान देने की बात है कि परिवार से दूर विदेशों में नौकरी कर रहे लोगों के लिए इस समय स्वदेश लौटने और पुनः विदेश में अपने पैर जमाने के लिए अवसर अनुकूल है। अगर आप चाहें तो स्वदेश आकर या विदेश में ही अपने व्यापार का प्रसार कर सकते हैं, अपने व्यापार की वृद्धि कर सकते हैं, बेहतर नौकरी हासिल कर सकते हैं, बेहतर आर्थिक स्थिति प्राप्त कर सकते हैं और अपने जीवन को उन्नति के रास्ते पर ले चलने में कामयाब हो सकते हैं। लिहाजा इस चिंता से मुक्ति के लिए आज आपको चंद्र ग्रहण समाप्त होने पर स्नान करके माता या किसी बूढ़ी स्त्री के पैर छूकर आशीर्वाद लेना चाहिए और ग्रहण के बाद माता या सास से दो मुट्ठी चावल लेकर एक सफ़ेद थैली में हमेशा अपने पास रखना चाहिए। उम्मीद करता हूँ कि मेष, वृष, मिथुन, कर्क, सिंह, कन्या, तुला, धनु, मकर, कुंभ और मीन, इन बारहों राशि वालों को अपने राशि के बारे में संज्ञान हुआ होगा और अब ये उसका आनंद उठा सकेंगे।
जी। बिल्कुल। जी। बिल्कुल आचार्य जी, और चूंकि अब वक्त की कमी है और इसीलिए जल्दी से हम जान लेते हैं इन सभी राशियों की चर्चा के बाद कि मार्केट में गोचर का क्या प्रभाव रहेगा।
ओ, ये तो बहुत इंपॉर्टेंट है। देखिए, इस खंडग्रास ग्रहण के प्रभाव से लगभग सभी तरह के मार्केट ऊपर उठेंगे। आज भरणी नक्षत्र मेष राशि पर जाएगा। इस पर शनि की विशेष दृष्टि से चल रही जिस मूवमेंट से मार्केट तेज होगी, यानी रुई, चांदी और घी सब तेजी पकड़ लेंगे। इसके अलावा सरसों, बिनौला, मूंगफली, चांदी में भी फ्लक्चुएशन दिखाई देगा। अतः ये मूवमेंट बहुत इंपॉर्टेंट है। जैसा कि हमने सूर्य ग्रहण के दौरान आपको बताया था कि किस दिन कौन सी राशि किसके साथ गोचर करने से किन किन चीज़ों पर असर आएगा, आज मैं आपको एक बार फिर दोहरा देता हूँ। 11 नवंबर को शुक्र के वृश्चिक राशि में जाने का असर आईटी कंपनीज के शेयर्स और सॉफ्टवेयर कंपनीज के शेयर्स पर पड़ेगा। 13 नवंबर को शुक्र के साथ बुध भी वृश्चिक राशि में आ जाएगा और ठीक उसकी सातवीं राशि यानी वृष राशि के इसी दिन वक्री में इसी दिन वक्री मंगल आएगा और मंगल के बुध शुक्र के साथ सब सप्तक दृष्टि संबंध बनेगा। ग्रहों की इस स्थिति के कारण तेल, सरसों, सोयाबीन, रुई, सोना, चंदन और कपूर के बाजार में फ्लक्चुएशन होंगे। 14 नवंबर को शुक्र के अनुराधा नक्षत्र में आने से गुड़, शक्कर, चावल, नमक के भावों पर असर पड़ेगा। संभावना है कि पहले दाम भाव कम हो, फिर भाव भी हल्के से बढ़ेंगे।
पंद्रह नवंबर को बुध के अनुराधा नक्षत्र में आकर शुक्र के साथ बाजार के भावों पर अपना असर बुध भी दिखाएगा। ध्यान रहे, मंगल के साथ इनका समसप्तक दृष्टि संबंध फिर भी बना हुआ है। इन ग्रहों का असर सोना, चांदी, इलायची, चना, अलसी और रुई पर होगा। 16 नवंबर को सूर्य भी बुध और शुक्र के साथ वृश्चिक राशि में आ जाएगा। सूर्य के इस गोचर से सोना, चांदी, अलसी, कॉपर, ऊनी कपड़े और गुड़ के भावों में एक बार अचानक तेजी बनकर थोड़ी सी मंदी भी हो सकती है। यह समय सावधानी बरतने का होगा। 19 नवंबर को सूर्य बुध और शुक्र के साथ अनुराधा नक्षत्र में आ जाएगा। मंगल के साथ इन तीनों का समसप्तक संबंध बना हुआ है। ये समय बाजार में थोड़ा सी कीमतें गिरने का समय होगा। 24 नवंबर को गुरु के मार्गी होते ही बाजार में बहुत सी चीजों बदलने लगेंगी। 24 नवंबर को ही बुध और शुक्र दोनों ज्येष्ठा नक्षत्र में होंगे। ये चीज, ये, ये बात गुड़, शक्कर और चावल के भावों में तेजी बना सकती है, जबकि चांदी, सरसों, तिल का तेल और हींग के भाव में फ्लक्चुएशन होगा। 25 नवंबर को पश्चिम में शुक्र के उदय होते ही शक्कर की कीमतें गिरने की संभावना बनेगी, जबकि जूट में चावल, तिल, चांदी में तेजी हो सकती है। 2 दिसंबर को बुध के पश्चिम में उदय होने के बाद रुई, चांदी, बैंकिंग के शेयर्स और मूंग दाल की कीमतों में फ्लक्चुएशन होगा। पहले कीमतें गिरेंगी, बाद में कीमतें बढ़ सकती हैं। 3 दिसंबर को सूर्य देव ज्येष्ठा नक्षत्र में शुक्र के साथ गोचर करेंगे। इसी दिन बुध धनु राशि में आएगा और बुध पर मंगल की विशेष दृष्टि रहेगी। नतीजा होगा कि गुड़, हल्दी, चांदी, कपास, घी, रुई इनके दामे, दाम बढ़ जाएंगे। 4 दिसंबर को वक्री मंगल रोहिणी नक्षत्र में गोचर करेगा, तब लाल मिर्च, हींग, सरसों, सूती कपड़े, तिल, तेल और कपास की कीमतों में बढ़ोतरी होगी, महंगे हो जाएंगे। 5 दिसंबर को शुक्र भी बुध के साथ धनु राशि में आकर संबंध बनाएगा और इन पर मंगल की दृष्टि भी होगी। इस ग्रह स्थिति से सॉफ्टवेयर की, सॉफ्टवेयर की कीमतें बढ़ेंगी और सॉफ्टवेयर कंपनी के शेयर्स में भी उतार चढ़ाव हो सकता है। खांडसारी महंगी हो सकती है, रुई और कॉटन से बनी चीजें सस्ती होकर महंगी होंगी और गेहूं, चना, जौ, चांदी, तांबा, सोना और अदर मेटल्स महंगी हो सकती हैं। 12 दिसंबर को पूर्वाषाढ़ा नक्षत्र में बुध के गोचर से सोने और चांदी की कीमतों में गिरावट आ सकती है, लेकिन बिनौला, रुई, सोयाबीन और बैंकों के शेयर्स की कीमतें बढ़ सकती हैं। 16 दिसंबर को सूर्य के धनुराशि में आते ही और बुध तथा शुक्र से उसका संबंध बनते ही शेयर बाजार में तेजी का रुख दिखाई देगा और तीनों ग्रहों की एक साथ उपलब्ध उपस्थिति और उन पर मंगल की दृष्टि के कारण कॉपर, चांदी, सोना, हल्दी, तिल, जौ, बाजरा, रुई, कपास इन सब की कीमतों में बढ़ोतरी होगी।
20 दिसंबर को राहु के भरणी नक्षत्र में के पहले चरण और केतु के स्वाति नक्षत्र के तीसरे चरण में प्रवेश करने से सोना, चांदी, सोयाबीन, रुई, घी की कीमतों में फ्लक्चुएशन के बाद कुछ कमी दिखाई देगी।
जी।
22 दिसंबर को
जी।
बुध के उत्तराषाढ़ा नक्षत्र में गोचर करने से मक्का, जौ, चना, गेहूं के अनाज सस्ते हो जाएंगे।
जी।
दो ठो और बचे हैं, कहते हैं, हम जानते हैं आपका टाइम हो गया।
जी, जल्दी से आचार्य जी जी।
26 दिसंबर को शुक्र उत्तराषाढ़ा नक्षत्र में आ जाएगा। अकेला बुध यहाँ कीमतें गिराता है, अकेला शुक्र भी कीमतें गिराता है, लेकिन एक साथ होने से कीमतों में फ्लक्चुएशन होगा। यही नहीं, ये इस दृष्टि संबंध के कारण कीमतें तेजी में पकड़ लेंगी।
बिल्कुल। और जी।
तो एरंड, रुई, कपास, खांडसारी, सोना, चांदी और गुड़ की कीमतें जल्दी ही बढ़ती दिखाई देंगी।
जी। आचार्य जी माफ़ी चाहूँगी चूँकि अब वक्त हमारे पास दूसरे शो का शुरू हो चुका है, तो इजाज़त चाहूँगी मैं आपसे। बहुत बहुत शुक्रिया आचार्य जी हमारे साथ इस कार्यक्रम में जुड़ने के लिए।
IndiaTV हर वक्त हर जगह डाउनलोड करने के लिए सर्च करें India TV news Google Play Store या ऐप स्टोर पर।